सावन शुरू होते ही एक तरफ भक्ति की बयार बहने लगी है तो दूसी तरफ नए रूप में शुरू हुई डांक कावड यात्रा को लेकर युवाओं में जुनून रहा शहर और गाउं से युवाओं की टोलियों ने दो माह के सावन में पढ़ने वाली प्रत्यक सोमवार को डांक कावड लाकर पवित्र गंगा जल से भगवान शेव का जलाविशे किया इस एक्रम में सावन के अंतिम सोमवार को यात्रा का समापन करते हुए भैरो बाबा मंदिर समेती जहांसे की युवा सलस्यों की एक टोली ने देर रात को ओडशा पहुँचकर सुबह राम राजा के दर्शन के बाद अपनी यात्रा प्रारंभ की जिसमें ओडशा बेत्व वर्मा, रासोनी, ललितपर, हेमानशो साहु, नमन साहु, देवरासोनी, अमिसोनी, यश्च सोनी, नीलेश, रोहन सम्मेलित रहे। संतो शाकी रिपोर्ट बुन्दल खंटडे न्यूस छांसे।